नमस्कार दोस्तों, रेलवे में नई vacancy के लिए कुछ दिन पहले देखा गया था कि sk_Jha_Sir ने एक मुहिम छेड़ा और लगभग दो बार अच्छे खासे tweet किए गए। एक बार 21.5 लाख लड़कों ने railway vacancy के लिए tweet किया और दूसरी बार में लगभग 10 लाख लड़कों ने tweet किया। और इसका परिणाम ये हुआ कि कुछ दिन बाद ही रेलवे में कहीं ना कहीं नई vacancy को लेकर सुगबुगाहट देखने को मिल रही है। और इस पूरे मुद्दा पर बात करने के लिए हम रेलवे गुरु sk_Jha_Sir के साथ हैं। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, जिस तरह से देखा जा रहा है कहीं ना कहीं आपका ट्विटर कैंपेन रंग ला रहा है, क्या उम्मीद है, कोई नई अपडेट आई है सुनने में आ रहा है रेलवे में सर?
देखिए, रेलवे में नई अपडेट की अगर हम बात करें तो आ, जिन लोगों, जो लोग पुराने बच्चे हैं उनको पता होगा 2018 में जब 18 फरवरी को ये vacancy आई थी एलपी टेक्नीशियन की, उस टाइम भी दिसंबर में यही सर्कुलर वायरल हुआ, सेम सर्कुलर ये वायरल हुआ था उस टाइम भी, और दिसंबर में वायरल हुआ फर्स्ट वीक में, और फरवरी 18 को ये vacancy आई थी।
हम्म। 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 अच्छा।
तो कमोबेश देखने को ऐसा देखा जा रहा है कि vacancy जब न तब की स्थिति में है।
हम्म।
ये सबको बहुत सारे बच्चे निगेटिव विचारधारा की ओर जा रहे हैं, सर आप लोग तो कोर्स बेचते हैं, सर आ, vacancy नहीं आएगी, सर रेलवे का प्राइवेटाइजेशन हो गया, सर कभी vacancy नहीं आएगी, ये हो जाएगा वो हो जाएगा।
हम्म।
मेरे दोस्त, निगेटिव विचारधारा से सिर्फ और सिर्फ निराशा आपको मिलेगी, इसलिए पॉजिटिव विचारधारा की ओर आगे बढ़िए। क्या कुछ सवालों का जवाब आप हम ही को दे दीजिए, एकदम सिंपल है।
मतलब सर
2018 में vacancy आई एलपी टेक्नीशियन की 18 फरवरी को।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सर।
क्या 18, 19, 20, 21, 22, 23, 6 साल में कोई रिटायर नहीं हुआ होगा? तो आप कहिएगा तो इतना दिन से काहे नहीं दिया vacancy? इतना दिन से vacancy इसलिए नहीं दिया मेरे दोस्त कि आपको भी पता है इलेक्शन बेस्ड वैकेंसियां हो चुकी है सेंट्रल गवर्नमेंट की, खास करके रेलवे की, क्योंकि रेलवे पर कंप्लीट बिहार और उत्तर प्रदेश का युवा डिपेंडेंट है।
हम्म।
तो आपको ये हमेशा 19 में चुनाव था तो 18 में vacancy आई थी, तो vacancy अभी आनी है।
हम्म।
और ये आप एकदम नहीं सोचे कि vacancy नहीं आएगा। railwayminister ने संसद भवन में खड़ा होकर के कितनी बार, कितने 2-3 मिनिस्टरों ने ऐसा कहा है कि रेलवे में सेफ्टी कैटेगरी का प्राइवेटाइजेशन कभी नहीं होगा। तो इसलिए अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का आ, गलत विचार चल रहा है तो उसको त्याग दीजिए, क्योंकि अब आपको समय नहीं मिलने जा रहा है। आपको अगर याद नहीं है तो हम याद दिलवा दें कि एनटीपीसी में मेंस का रिजल्ट आया, मेंस का एग्जाम हुआ, उसके 10 दिन बाद रिजल्ट आया, उसके 10 दिन बाद साइको हुआ, उसके 10 दिन बाद ज्वाइनिंग स्टार्ट हो गया। तो मेरे दोस्त, अब बहुत लोगों का जिनका ज्वाइनिंग नहीं हुआ वो भी पेशेंस रखिए, ट्रेनिंग सेंटर्स में सीट नहीं होने के कारण आपका ज्वाइनिंग नहीं हो पा रहा है, आपका भी ज्वाइनिंग होगा, इसलिए आप एकदम निश्चिंत रहिए।
मतलब पिछले vacancy के आने से पहले भी ये जो सर्कुलर टाइप का नोटिस जारी हो रहा है सर, ये पहले भी वायरल पिछले vacancy में भी हुआ था, तो अनुमान लगा सकते हैं कि लगभग फरवरी मार्च में इस बार भी लगभग vacancy देखने को मिल सकती है सर।
100%। मतलब आप देखिए हो क्या रहा है, जैसे ये हमारा vacancy देना किसी एक इंडिविजुअल का काम नहीं है, ये एक प्रोसेस है।
हम्म।
प्रोसेस में चीजें आएंगी, फिर railwayministry के पर जाएगी, पीएमओ के पास जाएगी, तब जाके आपको फाइनल vacancy मिलेगा। और सरकार ये जानती है कि अगर हम सही टाइम पे vacancy देंगे तभी इसका लाभ मिल पाएगा। हमको पिछले साल बार का बहुत अच्छे से याद है, 2018 में जब चुनाव का समय था और बच्चों से vacancy आने से चार दिन पहले हमने कहा कि कितने लोग जो है वर्तमान सरकार, मोदी जी की सरकार को वोट देंगे, किसी ने हाथ नहीं उठाया। और जैसे ही 18 फरवरी को vacancy लॉन्च होती है, अगले दिन हमने हाथ उठवाया कि कौन कौन vacancy मोदी जी को वोट देगा, तो 99 परसेंट बच्चों ने हाथ उठा दिया। ये जो हाथ उठने का कार्यक्रम है ये वहीं से संचालित होता है। उनको पता है कि हमको कब vacancy देना है। और मेरे दोस्त आप समझ लीजिए कि अब आपको समय बिल्कुल भी नहीं मिलना है। अब जो ऑनलाइन एग्जाम का जो भारत का कैपेसिटी है वो लगभग पहले अस्सी हजार था, इस दो महीने में लगभग डेढ़ लाख पार चला गया है। मतलब आप समझिए कि 10 से 15 दिन में कितनों बड़ा एग्जाम होगा तो वो हो सकता है। तो इसलिए आप एकदम टेंशन मुक्त रहिए।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
आप देख रहे होंगे विगत दिनों में कि किसी को संभलने का मौका नहीं मिल रहा है। आज फॉर्म भराना खत्म हो रहा है, पांच दिन बाद एग्जाम हो रहा है, दस दिन बाद रिजल्ट, दो दिन बाद आंसर की आ रहा है, दस दिन बाद रिजल्ट आ रहा है, पांच दिन बाद ज्वाइनिंग स्टार्ट हो रहा है। तो इसलिए आपको संभल जाना है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, खासकर बिहार में।
<coughs> बिहार में नहीं, केंद्र में भी। आप देखिए अभी जीडीसी की जो vacancy आई है, डिपार्टमेंटल जो रेलवे की vacancy आई थी एलपी टेक्नीशियन की, उसका एग्जाम है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
ये दो से तीन दिन में उसका एग्जाम होना है।
सर तमाम लोग कह रहे हैं कि रेलवे का सिलेबस कहीं ना कहीं इस बार चेंज हो जाएगा सर। <laughs> सभी लोग कह रहे हैं कि एलपी हो या टेक्नीशियन हो या जो भी पोस्ट की vacancy आएगी, सिलेबस में भारी परिवर्तन देखने को मिलेगा सर, क्या उम्मीद है?
एकदम नहीं मिलेगा।
हम्म।
इसलिए नहीं मिलेगा, आप कहिएगा क्यों नहीं मिलेगा, आप कैसे बोल सकते हैं? देखिए अभी क्या हुआ है, एसएससी ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया है, ठीक है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
एसएससी ने जब अपना कैलेंडर इस साल का जारी कर दिया, इसका मतलब इस साल सीईटी लागू नहीं होगा।
अच्छा।
2024 का कैलेंडर आ चुका है, तो कहीं ना कहीं इस बार सीईटी लागू नहीं होगा, तब ना कैलेंडर आ गया।
बिल्कुल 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 सर।
और नहीं तो मेरे दोस्त सी एसएससी को तो खत्म ही कर देना था और सीईटी लागू हो जाना था।
हम्म।
इसका मतलब सीईटी अभी लागू नहीं होगा, इसका मतलब सिलेबस में कोई परिवर्तन नहीं होगा। जो आप पढ़ रहे थे वही पढ़ना है, आपको इंग्लिश जैसे भयावह सब्जेक्ट का सामना नहीं करना पड़ेगा।
नहीं करना पड़ेगा, मतलब अगले एग्जाम में सीईटी का कोई डर नहीं है।
एक सौ परसेंट,
सर बहुत सारे लोग कह रहे हैं जैसे vacancy को लेकर कि लगभग तीन लाख प्लस vacancy देखने को मिलेगी और तमाम जैसे गूगल पर भी सर्च करिएगा सर तो एक लाख सत्तर हजार के आसपास ग्रुप डी में पोस्ट दिखा रहा है सर, तो क्या उम्मीद रख सकते हैं कि तीन लाख के आसपास vacancy देखने को मिलेगी सर?
एकदम एक सौ परसेंट। तीन लाख तो नहीं कह सकते, लेकिन जहां तक अनुमान लगाया जा रहा है कि ढाई लाख तक अप्रोक्स vacancy आएगी। पिछले बार भी आया था।
हम्म।
देखिए होता क्या है, जो नए बच्चे हैं उनको जब कोई कह देता है कि vacancy नहीं आएगी तो वो भी अपने आप को कहने लगते हैं कि vacancy नहीं आएगी, इसलिए कि उसमें उनका फायदा देखिए क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनका देखिए हम गुरु हैं, हम तुमको जहां गलत रास्ते पर जाओगे वहां रोकने की कोशिश करेंगे।
हम्म।
इससे उनको फायदा क्या मिलता है, उनको लगता है हम क्यों पढ़ेंगे, क्योंकि पढ़ना तो बड़ा टफ काम है, हम क्यों पढ़ेंगे, vacancy तो है ही नहीं।
हम्म।
तो वो अपने आप को समझा लेते हैं कि vacancy तो है ही नहीं। लेकिन मेरे दोस्त कभी खुद से ये भी तो पूछो, क्या ट्रेन बिना एएलपी के चलेगा, क्या ट्रेन बिना टेक्नीशियन के चलेगा। हाँ vacancy में डिले है, ये सरकार की गलती है, लेकिन मेरे दोस्त ऐसा ना हो कि लड़ाई के चक्कर में पढ़ाई छूट जाए।
पढ़ाई और लड़ाई दोनों साथ साथ करना होगा। और लड़ाई तो करनी ही करनी है, हमारी सरकार है, हम उनसे मांग करेंगे ही करेंगे, लेकिन साथ ही साथ आप पढ़ाई भी कीजिए, नहीं तो मेरे दोस्त ऐसा ना हो कि vacancy आए भी और आप पिछड़ जाएं।
इलेक्शन से पहले आ जाएगा सर vacancy?
एक सौ परसेंट, कोई इसको रोक नहीं सकता, एक सौ परसेंट vacancy आएगी।
आ जाएगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
Thank you very much.
तो जैसा कि सुन रहे हैं, सर का साफ कहना है कि भारी संख्या में लगभग 2.5 लाख प्लस रेलवे की vacancy आने वाली है और बहुत जल्द vacancy आने वाली है। इलेक्शन से पहले vacancy आएगी और सर का भी मानना है कि जो vacancy है, railway vacancy है, इलेक्शन बेस्ड हो चुकी है। बाकी अगर आप भी देख रहे हैं जिस तरह से रेलवे में सर्कुलर नोटिस वायरल हुआ है जो, उस पर भी सर बोल रहे हैं, लेकिन सिलेबस चेंज इस बार नहीं होगा क्योंकि सीईटी इस बार लागू होने नहीं जा रहा है। बाकी आप क्या कुछ सोच रहे हैं इस पूरे वीडियो के बारे में अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। आप देख रहे थे KABIL News। जय हिंद।
एक लाख छात्रों को ऑफिसर एकेडमी दे रहा है एसएससी जीडी की पूरी तैयारी फ्री, कंप्लीटली फ्री साथियों। छह हजार रुपए का कोर्स यानी एक लाख बच्चों के लिए साठ करोड़ का स्कॉलरशिप पूरे भारत के बच्चों के लिए ऑफिसर एकेडमी दे रहा है पूरी तरह से फ्री। इस पेड कोर्स के अंदर में आपको लाइव क्लास मिलेगा, लाइव छूट जाएगा तो रिकॉर्डेड मिलेगा, नोट मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा, सब कुछ उपलब्ध है और पूरा का पूरा फ्री। छह हजार रुपए की जगह पे जीरो हो जाएगा। कोड लगाना है टीओए वन हंड्रेड और पूरा का पूरा कोर्स फ्री पढ़िए और सिलेक्शन लीजिए। अभी कभी प्ले स्टोर को खोलिए, ऑफिसर एकेडमी ऐप को डाउनलोड कीजिए और क्लासेस करना शुरू कीजिए, वो भी पूर्णतः निःशुल्क।